भारत में कोरोना संक्रमण के नए मामले और मौतों की संख्या में यहां पर ठहराव आता हुआ नहीं दिख रहा है। लगातार तीसरे दिन नए मामलों की संख्या बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताज़ा आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में दो लाख छिहत्तर हजार एक सौ दस नए कोरोना केस सामने आए हैं। वहीं तीन हजार आठ सौ चौहत्तर लोगों की इस दौरान मौत हुई है। और आपको बताते चले कि तीन लाख उनसठ हजार सतहत्तर लोग कोरोना से ठीक भी हो गए हैं। वहीं बताया जा रहा है कि नौ मई, उन्नीस मई तक देश भर में अठारह करोड़ सत्तर लाख नौ हजार से अधिक लोगों को कोरोना की डोज लग चुकी है। वहीं बीते ग्यारह बीते दिन आपको बता दें कि ग्यारह लाख छाछठ हजार नब्बे टीके लगाए गए हैं। वहीं अब तक बत्तीस करोड़ से ज़्यादा टीकाकरण इस दौरान टेस्टिंग हो चुकी है और बीते दिन करीब 20 लाख कोरोना सैंपल टेस्ट किए गए हैं, जिनका पॉजिटिविटी रेट अगर बात की जाए तो तेरह फीसदी से ज़्यादा आया है। कोरोना महामारी को रोकने के लिए वैक्सीन सबसे बड़ा हथियार माना जा रहा है, लेकिन वैक्सीन की किल्लत सबसे बड़ी चुनौती बन गई है। वहीं बुधवार को देश में लगातार छठे दिन 20 लाख से कम वैक्सीन की डोज दी गई हैं और इस हफ्ते की शुरुआत 15 लाख से भी वैक्सीन की डोज देने के साथ हुई है। वहीं सोमवार की अगर बात करें तो यहाँ 13 लाख डोज दी गई हैं। वहीं मंगलवार को 12 लाख और बुधवार की अगर बात की जाए तो ये आंकड़ा गिरकर ग्यारह लाख छियासठ हजार पर पहुंच गया। वहीं कोविन पोर्टल के अनुसार बुधवार को देश में सात सौ चौवन जिलों में से बानवे जिलों में एक भी जगह वैक्सीन का डोज नहीं दिया गया है। देश में केवल छह राज्य ऐसे हैं जहां एक करोड़ से ज़्यादा वैक्सीन के डोज दिए जा चुके हैं। ये राज्य आपको बताते चले गुजरात, कर्नाटक, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल हैं। वहीं महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा दो करोड़ से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन का डोज दिया जा चुका है। कोरोना कर्फ्यू से पहले आगरा देश, आपको बता दें, आगरा और देश के सबसे प्रदूषण शहर की सूची में टॉप टेन पर बना हुआ था, लेकिन कर्फ्यू के दौरान हवा की गुणवत्ता सुधरी और अब दो दिनों से यहां पर बारिश के चलते प्रदूषण के सूक्ष्म कण पीएम दो दशमलव पाँच में यहां पर कमी आई है। तो आगरा प्रदेश के सबसे अच्छी हवा की गुणवत्ता वाले शहरों में दूसरे नंबर पर आ गया है और सबसे बेहतर हवा हापुड़ की रही है, जबकि दूसरे नंबर पर आगरा की और तीसरे नंबर पर बुलंदशहर और कानपुर की हवा की गुणवत्ता रही है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा जारी की गई सूची में बुधवार को आगरा प्रदेश का दूसरे सबसे अच्छी हवा वाला शहर रहा है, जहां एयर क्वालिटी इंडेक्स केवल संतावन रहा है। और वहीं बुधवार को ताउते तूफान के कारण आगरा समेत पूरे प्रदेश में यहाँ पर बारिश हुई है। मौसम बदल गया है, जिस वजह से यहाँ पर प्रदूषण का कम हुआ है और प्रदूषण स्तर में हर शहर में भी कमी आई है। चलिए बुलेटिन में अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरें देखने के लिए देखते रहिए Aaryaa News.